नमस्कार दोस्तों, आज एक और खास विषय पर वीडियो लेकर के आपके बीच में आए हैं। जैसा कि आपने टाइटल देख लिया होगा, इसमें बात करने वाला हूं युवा राजनीति में कैसे सफल हो सकते हैं, कैसे आगे बढ़ सकते हैं, युवा कैसे करे राजनीति, और खासकर से वो युवा जिनका कोई पॉलिटिकल बैकग्राउंड नहीं है। ऐसा नहीं कह रहा हूं कि जिनका पॉलिटिकल बैकग्राउंड है उन युवाओं के लिए राजनीति बहुत आसान होने वाली है, उनके चैलेंज अलग तरह के होंगे। लेकिन आज इस वीडियो में मैं बात करूंगा जिनका पॉलिटिकल बैकग्राउंड ना हो वो कैसे करें, और जिनका पॉलिटिकल बैकग्राउंड है उन्हें क्या-क्या चुनौतियां आती हैं उसके बारे में भी थोड़ा ब्रीफ में बात करूंगा। सबसे पहली चीज तो, यदि आपका कोई पॉलिटिकल बैकग्राउंड नहीं है और आप राजनीति में आना चाहते हैं तो आप अपनी शुरुआत जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी करें, राजनीति में पदार्पण जल्दी कर दें। जल्दी मतलब आइडल एज 18 साल 19 साल है, और आहिस्ता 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 क्षेत्र में काम करके अपनी किसी मुद्दे के साथ पहचान बनानी शुरू करें। कोई ऐसा इश्यू उठा लें जिस इश्यू से आपकी पहचान बन जाए, क्योंकि राजनीति में, जीवन में, किसी भी फील्ड में सफल लोगों को जब आप ध्यान से देखेंगे तो सफल वही हुए हैं जिन्होंने अपने काम से अपनी कोई पहचान बनाई है। मल्टीपल काम करने वाले, अलग-अलग तरह का काम करने वाले लोग किसी एक फील्ड में पहचान नहीं बना पाते। आप राजनीति चुनना चाहते हैं, राजनीति का कोई मुद्दा चुनिए, अपने क्षेत्र का कोई मुद्दा चुनिए। शिक्षा का मुद्दा हो सकता है, स्वास्थ्य का मुद्दा हो सकता है, सफाई का हो सकता है, लॉ एंड ऑर्डर का मुद्दा हो सकता है, लीगल मुद्दा हो सकता है, महिलाओं का मुद्दा हो सकता है, बच्चों का मुद्दा हो सकता है, कोई और व्यापार का मुद्दा हो सकता है, बेरोजगारी का मुद्दा हो सकता है, जो आपको ठीक लगे। लेकिन किसी एक मुद्दे से अपने आप को एसोसिएट करें और राजनीति की बारीकियां सीखते सीखते आगे बढ़ें, और जितना जल्दी हो सके जल्दी करें, लेकिन चुनाव लड़ने में जल्दबाजी ना दिखाएं। जी हां, जिन लोगों का कोई पॉलिटिकल बैकग्राउंड नहीं होता है, जिनके परिवार का कोई व्यक्ति राजनीति में नहीं रहा होता, उन्हें अपना पहला चुनाव बहुत सोच समझकर लड़ना चाहिए, क्योंकि यदि पहला चुनाव आपने जल्दबाजी में लड़ लिया, ये लोग आते हैं मेरे पास, सर मेरा पहला चुनाव है तो मुझे लगा मैं जल्दी लड़ लेता हूं, सीख जाऊंगा। तो दोस्तों गड्ढे में गिर करके नहीं देखना होता कि गड्ढे की डेप्थ कितनी है। कोई दूसरा अगर गिर के गिर के आ चुका है या कोई बता रहा है एक्सपीरियंस आदमी, या कोई और तरीका हो सकता है बिना गिरे चेक करने का, तो बिना गिरे चेक कर लें, क्योंकि सारे तजुर्बे अपने ऊपर नहीं कर पाएंगे। आचार्य चाणक्य कहते हैं दूसरे के तजुर्बे से सीखो, हर एक्सपेरिमेंट अपने ऊपर करने के लिए तुम्हारी उम्र थोड़ी पड़ जाएगी। सारे तजुर्बे अपने ऊपर नहीं कर पाओगे, इसलिए पहला चुनाव बहुत सोच समझ कर लड़ो, क्योंकि अगर जनता की नजरों में एक बार आपकी छवि बन गई कि आप नॉन सीरियस हैं, एक बार जनता को पता चल गया कि आप केवल वोट काटने के लिए खड़े हो गए थे, आप केवल नाम के लिए खड़े हो गए थे, आप केवल प्रचार प्रसार के लिए खड़े हो गए थे, दोबारा आप सीरियसली भी खड़े होंगे तो जनता स्वीकार नहीं करेगी। तो पहले पहले आपको पकड़ बनानी, और कितनी पकड़ मैंने बताया था कई वीडियो में, जब तक आपके जिस भी चुनाव को लड़ने जा रहे हैं वहां के टोटल वोट्स का एक प्रतिशत वोटर आपके साथ ना जुड़ जाएं, तब तक वो चुनाव लड़ने के बारे में मत सोचिए, चाहे उसमें कितना ही समय लगे, चाहे कितना ही पैसा संसाधन खर्च हो, लेकिन कम से कम एक प्रतिशत वोटर्स का आपके साथ होना जरूरी है।
दूसरी चीज, युवा क्या ध्यान रखेंगे, क्योंकि ज्यादातर पॉलिटिकल पार्टियां, और कई लोगों को बुरी लगेगी मेरी बात, बट कड़वी है, सच्चाई है, बतानी पड़ेगी, ज्यादातर पॉलिटिकल पार्टियां युवाओं के नाम पर अगर मौका देती हैं तो वो सीनियर नेताओं के बच्चों को ही देती हैं, वे नए लोगों को नहीं देती हैं। वो पार्टियां जो कहती थी हमारी पार्टी बिल्कुल अलग है, परिवारवाद होता है दूसरी पार्टी में, हमारे यहां नहीं होता, वो ये बातें तब तक ही बोलते रहे जब तक उनके नेताओं के बच्चे बड़े नहीं हो गए। जब उनके नेताओं के बच्चे बड़े हो गए तो उन्होंने भी परिवारवाद बोलना बंद कर दिया, क्योंकि अब उनकी अगली जनरेशन आ गई है, वो नेता पुराने जा चुके हैं या जा रहे हैं, नई पीढ़ी को मौका देना है, तो अब कैसे परिवारवाद बोलें, क्योंकि अगर अब परिवारवाद बोलेंगे तो अपनी पार्टी बंद करनी पड़ेगी, अपनी पार्टी के ऊपर बात आ जाएगी। क्योंकि एक्चुअली वो पॉलिटिकल पार्टियां नहीं चला रहे हैं, वो नेता प्राइवेट लिमिटेड कंपनियां चला रहे हैं, एक के बाद एक, एक के बाद एक वही आता रहेगा, नया आएगा बोलेगा, फिर नया वो थोड़ा पुराना हो जाएगा, फिर वो परिवारवाद को भूल जाएगा। तो आपने क्या करना है इसमें, युवा क्या करे, युवा अपनी पहचान मुद्दे के साथ बनाने के साथ साथ पार्टी और संगठन में एंट्री करने से पहले सभी पार्टी और संगठन के नेताओं से बातचीत शुरू करे, विचारधारा के आधार पर, अपने जनाधार के आधार पर, अपनी पहचान के आधार पर, और बार्गेन करे पूरी तरह से। क्योंकि जब आपके पास एक प्रतिशत वोट है तो भले ही एक प्रतिशत वोट ज्यादा फर्क ना पड़ता हो, लेकिन चुनाव में बहुत फर्क पड़ता है। क्योंकि जहां दस दस, बीस बीस, पचास पचास, सौ सौ वोट से हार जीत हो रही हो, वहां विधानसभा लोकसभा में एक प्रतिशत वोट आपके पास हो तो आपकी कदर करी जाएगी। भले आप चुनाव ना लड़ें, लेकिन इतनी थ्रेट होनी चाहिए कि अगर ये लड़ लिया, अगर ये खड़ा हो गया तो ये जीते ना जीते हमें तो हरा देगा, दबदबा पड़ेगा, तभी तभी ये लोग सीधे होते हैं। तो आपने क्या करना है, पार्टी संगठन में जाने से पहले अपनी पकड़ बना लेनी है ग्राउंड में, और फिर पार्टी के नेताओं से बातचीत शुरू करनी है, डायरेक्टली करें या इनडायरेक्टली करें। मैं सिखा दूंगा किस तरह से बाईपास रूट बनाया जाता है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है आप किसी पार्टी में नहीं है तो पार्टी के लोग आपसे मिलना चाहेंगे, जुड़ना चाहेंगे, और वो चाहेंगे एक बार आपकी फोटो उनके साथ हो जाए। तो अब आपने क्या करना है, इससे बचना है फोटो अपॉर्चुनिटी से, क्योंकि अगर एक बार ठप्पा लगे आप इस पार्टी के हैं तो फिर जनता में आहिस्ता आहिस्ता आपकी छवि बनेगी कि आप इस पर्टिकुलर विचारधारा आइडियोलॉजी के हैं। तो आपको कब कब वो फोटो अपॉर्चुनिटी में जाना है, किस तरह से अपने आप को स्थापित करना है, वो आने वाले समय में बताएंगे। कभी स्पेसिफिकली डिजाइन करेंगे आपके लिए आपका रोड मैप, क्योंकि हर व्यक्ति के लिए अलग अलग होगा, हर एक की सिचुएशन अलग है, हर एक की पढ़ाई लिखाई अलग है, हर एक का बैकग्राउंड अलग है, हर एक की एज अलग है। तो सेम रोड मैप हर एक के लिए काम नहीं करेगा, हर एक के लिए अलग अलग रोड मैप बनेगा। लेकिन हाँ, पार्टी या संगठन में बातचीत शुरू कर दें, मुद्दों के आधार पर अपना इमेज बनाना, क्षेत्र में अपनी पहचान बनाना, और पार्टी के अंदर बातचीत करके पार्टी में भी आपकी पहचान बने, डायरेक्टली बने या इनडायरेक्टली बने। तीसरा काम युवा क्या करें, युवा नई टेक्नोलॉजी को सीखें, नई नई चीजों को सीखें, वो चीजें जो वर्तमान नेताओं को नहीं पता है, वो बातें जो वर्तमान नेताओं को नहीं पता है। अब जैसे मेरे पास जो लोग ट्रेनिंग के लिए आते हैं, मैं उन्हें कहता हूं कि आप ट्रेनिंग ले लो। वो कहते हैं सर मुझे क्या लाभ होगा? मैंने कहा मुझे नहीं पता क्या लाभ होगा, लेकिन एक लाभ जरूर हो जाएगा कि जो वर्तमान नेता वहां बैठे हुए हैं आप उनसे ऊपर आ जाएंगे, क्योंकि उन्हें ट्रेनिंग नहीं ली हुई है, उनमें से ज्यादातर लोगों ने ट्रेनिंग नहीं ली है और आप ट्रेनिंग ले रहे होंगे।
वो अपने बच्चों को तो ट्रेनिंग दिला रहे हैं, वो अपनी अगली पीढ़ी को तो तैयार कर रहे हैं, लेकिन जो पुराने हैं, बहुत सारे तो नेता ऐसे हैं, सांसद, विधायक टेक्नोसेवी नहीं है, उन्हें सोशल मीडिया को यूज नहीं करना आता, उन्हें व्हाट्सएप फेसबुक को यूज करना नहीं आता है, फोन के भी ज्यादा फीचर्स नहीं मालूम है। आप, आप टेक्नोसेवी बन सकते हैं, आप थोड़ा उनसे ज्यादा बेहतर कर सकते हैं। जो उन्हें नहीं पता है वो उस, वो अपने अंदर डालिए। एक और चीज, अपनी एक्सटर्नल अपीयरेंस के साथ साथ अपनी इंटरनल क्वालिटीज को डेवलप करने पर फोकस करिए। बाहर का तो ठीक है, आपका ड्रेस सेंस होगा जो भी आप डेवलप करना चाहेंगे अपने क्षेत्र के हिसाब से, वेशभूषा के हिसाब से, अपनी पहचान के हिसाब से, लेकिन इंटरनल क्वालिटीज को डेवलप करिए। खासकर से कम्युनिकेशन स्किल को डेवलप करिए। Verbal communication, non verbal communication दोनों में अंतर को जानने की कोशिश करिए। वर्बल कम्युनिकेशन को भी डेवलप करिए, नॉन वर्बल कम्युनिकेशन को डेवलप करिए। अपनी नॉलेज को ज्यादा से ज्यादा बढ़ाइए। क्षेत्र के बारे में नॉलेज, राजनीति के बारे में नॉलेज, मुद्दों के बारे में नॉलेज, राज्य, राज्य स्तर के मुद्दों के बारे में नॉलेज, राष्ट्रीय स्तर के मुद्दों के बारे में नॉलेज। जितना ज्यादा आपके पास ज्ञान होगा, ये ज्ञान आपकी रक्षा करेगा। जब आपको टीम बिल्डिंग आती होगी, आपको, अ, वेव बिल्डिंग आती होगी, आपको मैन टू मैन मार्किंग आती होगी, आपको परसेप्शन को डेवलप करना आता होगा, आपको लहर बनानी आती होगी, लहर तोड़नी आती होगी, तो ये सारी चीजें सामने वाले में डर, दहशत पैदा करती हैं। और जब आप 18-20 साल की उम्र में ये सब काम कर रहे होंगे, 2-3 साल में सीख करके 25 साल तक बिल्कुल परफेक्ट पॉलिटिशियन बन, बन चुके होंगे और वर्तमान पॉलिटिशियन से ज्यादा बेहतर होंगे। वो, अ, जिस तरह से चालबाजियां, चालाकियां करते हैं, धन बल, बाहुबल का इस्तेमाल करते हैं, आपको उसकी जरूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन आपको पता होगा ताकि आप काट कर सकें, ताकि आप तोड़ सकें, आप बता सकें उसको कि वो कहां करप्शन कर रहा है, कहां गलत कर रहा है, ताकि वो आप पर, आप पर उंगली नहीं उठा पाएगा। उंगली उठाने से पहले 10 बार सोचेगा कि अगर इस पर उंगली उठाई गई तो कहीं ऐसा ना हो काम खराब हो जाए। और जिन लोग, जो युवा, जिनका पॉलिटिकल बैकग्राउंड है, उन्हें पहला चुनाव जल्दी लड़ लेना चाहिए, क्योंकि अगर पहला चुनाव जल्दी नहीं लड़ा तो कोई और युवा तैयारी कर रहा होगा और वो आ जाएगा तो आपके पेरेंट्स का नाम, परिवार का नाम, वो सब आप यूज नहीं कर पाएंगे। लेकिन हाँ, चुनौतियां होंगी और किस स्तर की चुनौतियां होंगी उस पर कभी और डिटेल में बात करेंगे। मैंने इसमें कोशिश की है जनरली उन युवाओं के बारे में जिनका कोई पॉलिटिकल बैकग्राउंड नहीं है, क्योंकि जिनका पॉलिटिकल बैकग्राउंड है तो उन्हें सिखाने वाले भी बहुत लोग हैं, उनके परिवार हैं, माता पिता हैं, जो लोग ऑलरेडी उनके परिवार में राजनीति में रहे हैं या हैं, वो कुछ ना कुछ सिखाते रहते हैं, या उनके पास बहुत सारे एडवाइजर्स हैं, वो हेल्प कर देते हैं। लेकिन जो आम घर का लड़का लड़की है जिसके पास कोई गाइड करने के लिए नहीं है, मैं समझता हूं कि उनका गाइड मैं बनूं, उनको मैं मेंटरिंग करूं, उनको मैं सही मार्गदर्शन दूं, तो ज्यादातर वीडियो उन्हीं के लिए बना रहा हूं। आपको वीडियो कैसा लगा, कोई डाउट है, कुछ पूछना चाहें तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। मुझसे बात करना चाहें तो 5-10 मिनट फ्री ऑफ कॉस्ट बात कर सकते हैं। वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर मिल जाएगा, बात करिएगा। आपके उज्जवल राजनीतिक भविष्य के लिए हार्दिक शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत।